तो FRIENDS आज हम बनाएंगे namkin sevaiya सिर्फ टमाटर, प्याज और हरी मिर्च से और बहुत ही कम मसालों से। यह देखते हैं कैसे बनती है ये सेवैयाँ। तो FRIENDS namkin sevaiya बनाने के लिए हम ले लेंगे 400 ग्राम सेवैयाँ भुनी हुई, 5 प्याज चॉप करके ले लेंगे, 2 टमाटर चॉप करके और 5-6 हरी मिर्च चॉप करके ले लेंगे, धनिया चॉप कर लेंगे, नमक ले लेंगे 1 चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर 1 चम्मच और लाल मिर्च 1 चम्मच। FRIENDS आज हम इन्हीं 4 मसालों से अपनी namkin sevaiya तैयार करेंगे स्वादिष्ट वाली। सबसे पहले फ्राई पैन में हम तेल डाल लेंगे करीबन 2 चमचा और इसको गर्म होने के बाद अपनी प्याज डाल देंगे हम फ्राई पैन के अंदर और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे अपनी हरी मिर्च जो चॉप करके रखी हुई थी हमने, इसको भी फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ये देखिए हमारी हरी मिर्च भी फ्राई हो चुकी है प्याज के साथ। अब हम डाल देंगे इसमें अपने टमाटर चॉप किए हुए, इसको भी इसी के अंदर फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारा टमाटर, प्याज और हरी मिर्च फ्राई हो रहा है। इसको 1 मिनट तक ढक के रख देंगे। अब बिल्कुल स्लो फ्लेम कर देंगे गैस की। ये देखिए दोस्तों 1 मिनट बाद हमारे टमाटर, प्याज और हरी मिर्च अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं, ये गल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अपने मसाले। मसालों को भी डाल लेंगे इसके अंदर। अब भून लेंगे इसको करीबन 1 मिनट। हमारे मसाले देखिए दोस्तों भुन चुके हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे अपनी सेवइयाँ। ये देखिए दोस्तों मसाले में अच्छी तरह से मिला लेंगे इसको। ये देखिए दोस्तों मसाले में अच्छी तरह से मिल चुकी है हमारी सेवइयाँ। इसको भून लिया हमने। अब इसको 1 मिनट तक करीबन ढक के रखेंगे। देखिए 1 मिनट बाद हम इसमें पानी मिला देंगे करीब 2 गिलास, ताकि हमारे मसाले जले ना और सेवइयाँ जले ना। इसको पानी डालने के बाद हम करीबन 5 मिनट के लिए ढक के रख देंगे इसको। ये देखिए हमारा पानी अभी नहीं जला है। 5 मिनट बाद थोड़ी गैस की फ्लेम तेज़ करके हम इसको दोबारा ढक के रख देंगे करीबन 5 मिनट के लिए, मीडियम फ्लेम करके गैस की। ये देखिए दोस्तों फाइनली हमारा सेवइयाँ बनके तैयार है। इसका सारा पानी जल चुका है और ये सेवइयाँ भी फूल चुकी हैं। देखिए अब इस पर हरा धनिया डाल के गार्निश करेंगे और हरे धनिया को अच्छे तरीके से मिला लेंगे इसके अंदर। ये दोस्तों बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत कम मसालों में तैयार हो जाती है, सिर्फ टमाटर, हरी मिर्च, प्याज से। ये देखिए दोस्तों हमारी namkin sevaiya तैयार है बनके। दोस्तों मीठी सेवैयाँ से भी बहुत अच्छी लगती है सेवैयाँ। दोस्तों अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। दोस्तों आगे भी आपको ऐसी अच्छी और यूनिक वीडियो देखने को मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और thank you. आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Yeah.